हेलो गाइज यहाँ पर आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं एक फीचर के बारे में यानि के एक प्रोब्लम होती है या फीचर मान लीजे या हमारी मजबूरी समझ लीजे जो हमें करना पड़ता है तुम आपको बता दू सिंपल वर्ड में कि कभी-कभी हमें ऐसा होता है कि हमें अपने कोल फीचर को डिसेबल करना होता है जिससे कि कोई उस पर कोल ना मिला पाए तो यहाँ पर यह कैसे होगा और क्या रिजन में हमें करना चाहिए और इसको बंद करने के बाद हम कैसे चालू कर सकते हैं सारा प्रो तो आप उसको disable कर सकते हैं तो कैसे वीडियो में आपको बताऊँ गा तो इस वीडियो को सुरू से अंट तक देखेगा और अमारी इस वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा तो चलिए वीडियो को start करके आपको बताते हैं तो सबसे पहले तो गाईस यहां पर आपको अपने Mobile की Settings में जाना होगा उसे पहले menui bar में उसके बाद को у about settings मिल जाएगी यहां पर तो इसको खोल लेना है उसके बाद यहां पर दूस्तों आपको मिलेगी Apps तो Apps में आपको चले जाना है अपस में जाने के बात आपको यहाँ पर आपका phone dialer मिल जाएगा तो मिले तो अच्छी बात हैं ना मिले तो भी अच्छी बात है क्योंकि अगर phone dialer आपको ना मिले तो आपका phone का feature आपको ज़रूर मिल जाएगा यहाँ पर इसको खोल लेना है force stop कर देना है और यहाँ पर permissions तो यहाँ पर guys हमें अपने phone के feature को जो है de-allow कर देना होगा जैसे यहाँ पर if you deny this permissions basic feature for your device to many longer function as intended तो यहाँ पर इसको deny कर देना है just उसके बाद आप अपने phone को नहीं खोल सकते जिससे आप call मिलाते हैं call मिलाके कि हमारे number से मिलेगी या नहीं call मिलेगी just यहाँ पर मैं मिलाता हूँ तो यहाँ पर लिकाते दिस applications can't make outgoing calls without phone permissions तो यहाँ पर यह call नहीं मिलेगी तो इस तरीके से guys आप call feature को disable कर सकते हैं और बस सकते हैं किसी से भी आपकी बिना अंचाही बात करवाने से तो guys उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो लाइक करना लाइक करने के साथ साथ हमारे इस चैनल को subscribe भी कर दीजेगा तो मिलते है guys अगली वीडियो में तब तक के लिए bye and take care